राहुल गांधी शटडाउन। जी हाँ, आज की सबसे बड़ी अपडेट यही है कि राहुल गांधी ने कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। जी हाँ, लोकसभा चुनाव में कांग्रेस की करारी हार के बाद राहुल गांधी लगातार अपने इस्तीफे को लेकर अड़े रहे और आज उन्होंने सोशल मीडिया पे यानी कि अपने ट्विटर अकाउंट पर चार पन्नों का रेजिग्नेशन लेटर जारी कर दिया। उन्होंने जो चार पन्नों की जो लिस्ट जारी की है उसमें उन्होंने अपना एक तरीके से कहा जाए तो अपनी एक मन की बात भी जाहिर की, मन की पीड़ा भी जाहिर की और अपने इस्तीफे को लेकर उन्होंने खुला ऐलान कर दिया। और पूरी जानकारी के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एडिटोरियल टीम के सहयोगी राहुल पटेल। राहुल, जानना चाहूँगा कि राहुल गांधी लगातार एक महीने से अपने इस्तीफे को लेकर अड़े हुए थे और आज एक बार फिर उन्होंने चार पन्ने की जो सूची है सोशल मीडिया पर जारी की है और उन्होंने खुला ऐलान किया है कि मैं अब कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं रहना चाहता हूं, पार्टी जल्द ही नए अध्यक्ष का ऐलान करे। क्या है पूरी जानकारी?
देखिए संदीप जी, अब इस वक्त की बहुत बड़ी खबर है, जिस वक्त तक, जिस जिस खबर के लिए लगातार लंबे समय से प्रतीक्षा कर रहे थे और माना जा रहा था कि राहुल गांधी हो सकता है कि मान जाए आखिर में, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और आखिरकार राहुल गांधी अपने बात पर अड़िग रहे हैं और उन्होंने चार पन्नों का सोशल मीडिया पर अपना रेजिग्नेशन लेटर लिखा। मैं खास बात बताना चाहूँगा उस रेजिग्नेशन लेटर की कि उन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि मैं अपने आप को भाग्यशाली मानता हूँ कि मैंने कांग्रेस जैसी पार्टी का नेतृत्व किया, एक बड़ी पार्टी है, एक यूं कहे कि सिद्धांतवादी पार्टी है, लिहाजा मैं अपने आप को गौरवशाली मानता हूं। और उसके बाद उन्होंने अपनी पीड़ा भी लिखी कि मैं अपनी हार की जिम्मेदारी स्वीकार करता हूं क्योंकि मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष था और कांग्रेस की इस तरह से करारी शिकस्त हुई थी। यानी साफ तौर पर उन्होंने एक बड़ा दिल दिखाया और एक्सेप्ट किया कि जो हार हुई है उसके जिम्मेदार तमाम लोगों के साथ साथ मैं भी हूं, चूंकि मैं अपनी जिम्मेदारी से भागना नहीं चाहता, लिहाजा मैं अपना रेजिग्नेशन लेटर लिख रहा हूं। उन्होंने लेटर जारी किया और जिस तरह से उन्होंने ट्विटर पर चार पन्नों का लेटर जारी किया, उसके बाद लगातार कांग्रेस में प्रतिक्रियाओं का दौर जारी है। कई लोग तो यूं माने कि कहीं सदमे में भी है, क्योंकि ये माना जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से राहुल गांधी का इस्तीफा देना ये महज कोई छोटी घटना नहीं है। सर
बिल्कुल राहुल, राहुल एक और बात मैं जानना चाहूंगा कि राहुल गांधी ने अपनी जो चिट्ठी जारी की इसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन लिखी और काफ़ी इस लाइन के मायने निकाले जाना चाहिए। उन्होंने लाइन लिखी है कि जो लोकसभा चुनाव में हार हुई है उनका जो, उसकी जिम्मेदारी तो मैं लेता हूं, लेकिन कई लोगों को भी इस, इस हार की जिम्मेदारी लेना चाहिए, तो इसके क्या मायने निकाले जाने लगे हैं?
देखिए संदीप जी, निश्चित तौर पर राहुल गांधी ने बड़ा दिल दिखाया है और उन्होंने कांग्रेस पार्टी के लिए निजी स्वार्थों को छोड़कर यह पद से इस्तीफा दिया है। अब भारतीय जनता पार्टी के लिए यह नहीं है कि वो हमेशा कहते रहते थे कि ये गांधी परिवार की पार्टी है, लेकिन जो आपने पॉइंट की बात की तो बिल्कुल वो पॉइंट कई नेताओं की नींद हराम कर कर सकता है, क्योंकि अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी इस्तीफा दे सकते हैं तो वो तमाम बड़े नेताओं के लिए नसीहत है, सीख है और समझाइश भी है कि यदि उनके उनके नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी हारी है तो हार के जिम्मेदार है। और एक और बार बताना चाहूँगा, राहुल गांधी ने उस लाइन के नीचे भी एक लाइन लिखी है, उसमें साफ तौर पर यह कहा गया है कि जब जब जिस जिसकी जरूरत लगेगी कांग्रेस पार्टी में उन बड़े नेताओं को इस्तीफा देना चाहिए ताकि नए तरीके से संगठन को मजबूत किया जा सके। यानी कई नेता जो अपनी जागीर समझकर बैठे हैं, कई सालों से कई महत्वपूर्ण पदों पर बैठे हैं, लेकिन पार्टी के लिए भी सहयोग नहीं कर रहे हैं, उन नेताओं को भी ये बड़ी नसीहत दी है और कहीं ना कहीं उन्होंने इशारा कर दिया कि आने वाले दिनों में उन्हें भी इस्तीफा देना पड़ेगा।
राहुल गांधी के इस्तीफे के बाद, चूँकि आज पार्लियामेंट में भी जब राहुल गांधी गए थे, मीडिया ने चर्चा की थी कि क्या आप अध्यक्ष पद पर बने रहना चाहेंगे, तो उन्होंने साफ तौर पर मीडिया से भी कहा है कि मैं तो कब का इस्तीफा दे चुका हूं, मैं रहना ही नहीं चाहता हूं। और आज जब उन्होंने इस्तीफा दे दिया है तो मोतीलाल वोरा, जो कि कांग्रेस के काफ़ी कद्दावर नेता कहे जाते हैं, नब्बे साल के नेता हैं, उनको अंतरिम अध्यक्ष नियुक्त किया है, तो क्या इसका बड़ा कारण है?
देखिए, मोतीलाल वोरा कांग्रेस के यूँ कहें कि गांधी परिवार के काफी नजदीकी हैं। आज से नहीं, अगर हम करें कि आज़ादी के बाद से 1928 में उनका जन्म हुआ था, 90 साल एक बहुत बड़ा अनुभव होता है। वो अगर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल रह, रह चुके हैं, कैबिनेट में रह चुके हैं मध्य प्रदेश की, और केंद्र में भी कैबिनेट मंत्री के दर्जे पर वो काम कर चुके हैं। यानी एक लंबा राजनीतिक अनुभव है। और संदीप जी, एक और बात बताना चाहूंगा, आजाद भारत के बाद छह बार ऐसा हुआ है कि गांधी परिवार के अलावा कोई आदमी राष्ट्रीय अध्यक्ष बना है। मोतीलाल वोरा सातवें अंतरिम अध्यक्ष होंगे, यानी सातवें ऐसे व्यक्ति जो गांधी परिवार के के अलावा अध्यक्ष होंगे। तो एक बहुत बड़ी बात है। और एक और बात बताना चाहूंगा, मेन कारण यह है कि ये फिलहाल अंतरिम अध्यक्ष हैं। जब तक कांग्रेस अपना नया राष्ट्रीय अध्यक्ष नहीं चुन लेती, जब तक वो उस पद पर बने रहेंगे। और माना जा रहा है कि इसके पीछे का एक बड़ा कारण है कि मोतीलाल वोहरा 90 साल, यानी एक बहुत बड़ा, एक यूँ कहें कि एक शतक ही हो गया, एक पूरी शताब्दी हो गई, ऐसे जिम्मेदार व्यक्ति पर अनुभव है, भरोसा है। और दूसरी बात यह है कि कांग्रेस परिवार जानता है कि मोतीलाल वोरा ने बुरे समय से लेकर अच्छे समय में कभी कांग्रेस के, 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 के खिलाफ जाकर बात नहीं की और हमेशा गांधी परिवार के लिए खड़े रहे। तो एक सियासी भी हम कह सकते हैं कि गुणा भाग है कि मोतीलाल वोरा उन्हीं के परिवार के व्यक्ति हैं।
बिल्कुल, चूंकि राहुल रा, राहुल गांधी ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया है तो कांग्रेस के लिए भी राह आसान नहीं इतनी जल्दी कोई दूसरा राष्ट्रीय अध्यक्ष खोजना, तो जाहिर सी बात है एक दो दिन की बात तो नहीं, काफ़ी एक महीने का वक्त भी लग सकता है मोतीलाल वोहरा को अंतरिम अध्यक्ष के रूप में होने पर। जब तक सीडब्ल्यूसी कमेटी की जो बैठक होती है तब तक इसका फैसला होना है। लेकिन चूंकि लगातार कांग्रेस पार्टी में युवा अध्यक्ष की लेकर जो है मांग सामने आई है, लेकिन मोतीलाल वोहरा 90 साल के हैं, तो क्या अंतरिम अध्यक्ष के रूप में जो कांग्रेस के तमाम युवा नेता हैं, जो कद्दावर युवा नेता है, क्या मोतीलाल वोहरा को एक्सेप्ट करेंगे?
देखिए, सबसे बड़ी बात कांग्रेस में संदीप जी एक चीज होती है कि गांधी परिवार ने जो कहा वो पत्थर की लकीर होती है। ये कहा जाता है कि जरूर सीडब्ल्यूसी की एक बड़ी बैठक है जहां पर मंथन चलता है, जिसके बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष पद का फैसला होता है। लेकिन इस बात से भी नकारा नहीं जा सकता है कि कांग्रेस में से यदि कांग्रेस गांधी परिवार को माइनस कर देंगे तो बचेगा क्या। ऐसे में गांधी परिवार जो डिसाइड करेगा। मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा बड़े ऐसे नेता हैं जो पार्टी लाइन से जाकर कोई बयान देंगे। लेकिन आपने एक जो बात कही है कि मोतीलाल वोरा नब्बे साल के सिर्फ अंतरिम अध्यक्ष है। बहरहाल फैसला तब होगा जब किसी व्यक्ति की राष्ट्रीय अध्यक्ष पर ताजपोशी होगी। और एक बड़ी बात है, चाहे बातें पार्टी करती है कि युवा युवा, लेकिन युवा के मायने क्या है। अगर हम बात करें तमाम बड़ी पार्टियों की तो मुझे लगता है उनकी एवरेज उम्र पचपन से लेकर साठ पैंसठ साल में किसी भी पार्टी का आप राष्ट्रीय अध्यक्ष की बात करें तो युवा महज एक शब्द है एक व्यक्ति का कि, कि उसमें ऊर्जावान है या नहीं। प्रधानमंत्री खुद अपने आप को युवा कहते हैं, तो ऐसे में युवा मुझे लगता है कि उसकी उम्र से नहीं बल्कि उनके विचारों से, उनकी कार्यशैली से नापा जाता है। तो अभी तो मुझे नहीं लगता कि कांग्रेस में अभी कोई इतना बड़ा नेता है जो अपोज करेगा, क्योंकि राहुल गांधी का इस्तीफा देना यानी बहुत बड़ी बात है। उन्होंने इस्तीफा दे दिया, लेकिन उन्होंने एक बात और स्पष्ट कही है कि मैं चूंकि अब राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे चुका हूं तो मैं अब नए अध्यक्ष का चुनाव नहीं करूंगा। यानी साफ तौर पर अब जो गेंद है वो कांग्रेस की सीडब्ल्यूसी के पाले में है कि वो किसी व्यक्ति का चयन करें और जिस पर सबकी सहमति हो उसको अध्यक्ष बनाएंगे। यदि सबकी सहमति है संदीप जी तो फिर कैसे विरोध होगा, क्योंकि सीडब्ल्यूसी माना जाता है कांग्रेस की बैकबोन है, वो जो निर्णय लेती है वो सबको मानना होता है।
बिल्कुल। एक और बात राहुल की, जिस तरीके से राहुल गांधी की राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में ताजपोशी हुई थी, उस समय उन्होंने संकल्प लिया था कांग्रेस को एक बड़ी पार्टी बनाने का। चूँकि कांग्रेस तो बड़ी पार्टी है ही, लेकिन उन्होंने केंद्र पर शासन करने का एक संकल्प लिया था और प्रधानमंत्री बना बनने का सपना देखा था। लेकिन 2019 में जिस तरीके से कांग्रेस की शिकस्त हुई और जो लगातार बीजेपी कांग्रेस मुक्त भारत का जो एक नारा देते हुए आई है और लगातार राहुल गांधी के बुद्धि विवेक पर सवालिया निशान खड़े करते हुए आई है, तो राहुल गांधी के इस्तीफे के बाद क्या ये माना जाना चाहिए कि राहुल गांधी ने अपने राजनीतिक लड़ाई में बीजेपी के सामने हार मान ली है?
नहीं नहीं, निश्चित तौर पर संदीप जी देखो क्या होता है कि राजनीति में कोई भी चीज़ परमानेंट नहीं होती है। राहुल गांधी ने वर्तमान हालातों को देखते हुए इस्तीफा दिया है। ऐसा कई बार हुआ है। अगर पूर्व में बात करें तो सीताराम केसरी जैसे व्यक्ति को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया था, उसके बाद कांग्रेस के क्या हालात हुए थे, उसके बाद फिर गांधी परिवार को मैदान में कूदना पड़ा है। तो मैंने जो बात पहले कही थी मैं फिर उसी पर आता हूं कि सबसे पहले लोगों को यह ध्यान देना होगा कि यदि कांग्रेस पार्टी में से गांधी परिवार को माइनस कर दे तो बचेगा क्या। ऐसे में सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि राहुल गांधी ने इसमें यूं कहे कि हार नहीं मानी है, लेकिन जो उनके रणनीतिकार हैं, जो उनको जानकारी देते हैं, जो उनको बताते हैं कि आखिर किस तरह की सियासत करनी है, तो मुझे लगता है कि उनको भी इस बात का इल्म है कि जो वर्तमान समय परिप्रेक्ष्य में जिस प्रकार से राहुल गांधी की नेगेटिव इमेज बना दी गई है, उससे कांग्रेस पार्टी को नुकसान हो रहा है। ये तमाम तरह के लोग बोलते हैं, चुप रहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं राहुल गांधी भी और उनके जो सिपे सलार हैं वो भी समझदार हैं कि वर्तमान समय में समय की मांग है कि उन्हें पीछा होना पड़ेगा और ये परमानेंट नहीं है। अभी प्रियंका गांधी का नाम कब सामने आ जाएगा, राहुल गांधी कब दोबारा अध्यक्ष पद की इस्तीफा, मतलब यूँ कहें कि अध्यक्ष पद ग्रहण कर लेंगे, ये भविष्य के गर्त में। ये अभी आप ये कहें कि ये टेम्परेरी फैसला है, इस पे जल्दबाजी करके बहुत बड़ा विश्लेषण करना मुझे लगता है जल्दबाजी होगा।
बिल्कुल, वाकई में जल्दबाजी होगी इस पूरे फैसले पर जाना। लेकिन राहुल, एक और सवाल ये निकल कर आता है कि राहुल गांधी ने तो अपने इस्तीफे का ऐलान कर दिया, सोशल मीडिया पर बाकायदा अपने लेटर भी जारी कर दिया है, लेकिन अहम सबसे बड़ा सवाल यह है कि राहुल गांधी के बाद अब कांग्रेस का कप्तान कौन? अगर आपने इस पूरी खबर पर आपने रिसर्च किया है तो आपकी नज़रों में या फिर आपके एनालिसिस में वो कौन से नाम हो जो राहुल गांधी के कांग्रेस, ये राहुल गांधी के बाद कांग्रेस के कप्तान यानी कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर सबसे पहले सामने आ रहे हैं?
देखिए संदीप जी, जिस प्रकार से मैंने इसके पहले भी कहा था कि राहुल गांधी की बुक लिस्ट में कौन-कौन नाम है, सबसे इंपॉर्टेंट वो है। वो भले ये बात कह रहे हैं कि सीडब्ल्यूसी निर्णय करे कि राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन होगा, मुझे लगता है कि कांग्रेस या दिल्ली दरबार में गांधी परिवार की उन चार दीवारियों के अंदर वो नाम कैद है, ये कंफर्म हो चुका है कि ये अध्यक्ष पर फैसला हो चुका है, लेकिन जनता के बीच में कब आएगा और किस नाटकीय अंदाज से आएगा, ये ये महत्वपूर्ण है।
फैसला हो चुका है।
दूसरी बात, जिस प्रकार की बात करी तो सुशील शिंदे की बात की थी, वो भी गृह मंत्री रह चुके हैं, कांग्रेस के काफी करीबी माने जाते हैं और तमाम वो बड़े नेता, कई बार तो ये भी कहा जाता है कि अशोक गहलोत यहाँ से सीएम पद का इस्तीफा देंगे, वो केंद्र की राजनीति में जाएंगे, राष्ट्रीय अध्यक्ष रहेंगे, क्योंकि गांधी परिवार से उनकी कहीं ना कहीं नजदीकियां है। तो ऐसे में दो चीजों का सॉल्यूशन होगा, एक तो राजस्थान में जो सचिन पायलट है उनको सीएम बनाकर जो कांग्रेस की अंदरूनी लड़ाई है उसको खत्म कर दिया जाएगा और जो गहलोत है उन्हें राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया जाएगा। लेकिन ये सिर्फ कयास है, गांधी परिवार जिस नाम पर मुहर लगाएगा वही बनेगा। ऐसे तो तमाम बहुत बड़े-बड़े नाम हैं, लेकिन मैं एक ही बात कहना चाहूंगा, गांधी परिवार जिसे डिसाइड करेगा सीडब्ल्यूसी उसी पे मुहर लगाएगा, तो जल्दबाजी होगी। बहरहाल कई नाम सामने हैं, लेकिन मुझे लगता है कि राहुल गांधी की पसंद कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो गांधी परिवार के साथ-साथ संगठन को मजबूत करने में अहम भूमिका निभाता है। और एक और बात कह दूं कि पहले क्या होता था, सोनिया गांधी को जो खुश कर लेता था या आ, उनके जो सिपह सालार है अहमद पटेल उनको खुश कर लेता था, वो कांग्रेस में ऊंची जगह पर पहुंच जाता था। लेकिन जिस प्रकार का घटनाक्रम लोकसभा चुनाव के बाद देखने को मिला, कमलनाथ से भी तलखियां देखने को मिली, लगातार वो केंद्र में गए लेकिन मिले नहीं। ऐसे में राहुल गांधी का दिमाग पढ़ पाना अभी किसी भी राजनीतिक विश्लेषक के लिए मतलब यूं कहें कि नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, क्योंकि उन्होंने क्या सोच रखा है, उन्होंने किस तरह की रणनीति बनाई है। और एक महीने का समय संदीप जी, ये इस, इस चीज के लिए नहीं था कि उन्हें इस्तीफा देना है, वो इस चीज के लिए था कि अब नया जो कांग्रेस का अध्यक्ष कौन होगा। लिहाजा हमें वेट करना चाहिए, प्रतीक्षा करना चाहिए। मुझे लगता है कि अगर राहुल गांधी की जगह कोई आएगा तो प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी जैसी सबसे बड़ी पार्टी जो बन के उभरी है, इसके खिलाफ कोई ऐसा चेहरा आएगा जो लगातार कांग्रेस को मजबूत करेगा, क्योंकि अब कांग्रेस का टारगेट है 2024। लिहाजा मुझे लगता है कि उसकी रणनीति बनाने का एक अहम पड़ाव ये होगा कि कौन होगा राष्ट्रीय अध्यक्ष। और इसके साथ एक और संदीप जी बात बताना चाहूंगा, जैसे ही किसी बड़े व्यक्ति और किसी कद्दावर आदमी का नाम, व्यक्ति का नाम, नेता का नाम राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाम पर मुहर लगेगी तो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें बढ़ेगी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी हर बार कहती आई है कि कांग्रेस एक परिवार की पार्टी है। तो मुझे लगता है कि फिलहाल जब तक कोई नया राष्ट्रीय अध्यक्ष चुन कर आता है, मुझे लगता है इस प्रश्न पर तो फिलहाल पूर्ण विराम लग जाएगा कि कांग्रेस ने परिवार के बाहर भी किसी व्यक्ति को पार्टी का आला कमान सौंपा है या यूँ कहें कि उन्हें कमान सौंपी गई है।
वाकई में राहुल, आपने जिस तरीके से मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ का नाम लेकर आए, तो मैं एक बार फिर वापस आपको उसी राहुल गांधी के लेटर की तरफ मोड़ना चाहता हूं। और जिस तरीके से राहुल गांधी ने कहा है कि मेरे साथ साथ कहीं और को भी हार की जिम्मेदारी लेना, चूंकि राहुल गांधी ने कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफे का ऐलान कर दिया और मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में कांग्रेस जो है अध्यक्ष पद के अध्यक्ष पद को लेकर पशुपेश में है, यहाँ पर भी अभी नया अध्यक्ष चुन नहीं पाई है। और जिस तरीके से मुख्यमंत्री कमलनाथ दिल्ली गए हैं और राहुल गांधी ने उनसे मुलाकात नहीं की, मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस कप्तान का सस्पेंस बरकरार है। और जिस तरीके से अगर बात की जाए मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तीन राज्यों में कांग्रेस की करारी शिकस्त हुई। राहुल गांधी ने अपने लेटर में भी कहा है कि किसी ने भी हार की जिम्मेदारी नहीं, तो क्या मायने निकलते कांग्रेस कमलनाथ से नहीं मिलना और इस लाइन का लिखना और मध्य प्रदेश में पीसीसी चीफ का जो है ऐलान नहीं होना?
देखिए संदीप जी, ये जो प्रश्न है बहुत ही इंपॉर्टेंट है और खास करके मध्य प्रदेश की जनता के लिए कि आखिर जो सत्तारूढ़ पार्टी है उसका नया राष्ट्र, नया पीसीसी चीफ कौन होगा मध्य प्रदेश का। तो एक बात तो मैं आपको स्पष्ट कर दूं कि जब सीएम कमलनाथ इंदौर दौरे पर थे तो उन्होंने अपने वक्तव्य में, अपने भाषण में स्पष्ट तौर पर इस बात का संकेत किया है कि वो जल्द ही इस्तीफा देंगे और कोई नया व्यक्ति जो है वो पीसीसी चीफ प्रदेश का उस पर कहीं ना कहीं काबिज होगा। तो एक बात तो स्पष्ट है, लेकिन कब होगा? मुझे लगता है कि राहुल गांधी के इस्तीफे के बाद चंद घंटों में उसका ऐलान हो सकता है। और इस बात का मैं ये कर सकता हूं कि 48 घंटे बहुत बड़ा समय हो गया, क्योंकि एक झटका है। ये मान के चलिए कि ये सबसे बड़ा विकेट गिरा है। अब मुझे लगता है कि ये तमाम जो बड़े हैं ये तो पुछल्ले बल्लेबाज हैं। अगर हम सीएम की बात करें तो सीएम पद से इस्तीफा देने की भी पेशकश की थी, लेकिन मैं जानता हूं कि जिस प्रकार की राजनीति के लिए माहिर है सीएम कमलनाथ, मुझे लगता है कि वो एक पद छोड़ेंगे और वो पद होगा कांग्रेस अध्यक्ष का, और जिसको लेकर अब मंथन हो चुका है, क्योंकि अब राहुल गांधी ने अपनी जो बैटिंग थी वो पूरी कर ली है, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। अब जो निर्णय है वो तमाम उन बड़े नेताओं का होना है जो बड़े पदों पर बैठ के मलाई खा रहे हैं और कांग्रेस को पीछे धकेलने में कहीं ना कहीं उनका हक है। क्योंकि मैं जानता हूं कांग्रेस में ऐसे कई नेता हैं जो जमीन पर काम नहीं करते, नेता ज्यादा हैं, कार्यकर्ता कम है। ऐसे में राहुल गांधी का निर्णय कहीं ना कहीं चौंकाने वाला हो सकता है। और MP News के दर्शकों को बता दें कि अगले 48 घंटों में जो मध्य प्रदेश कांग्रेस का अध्यक्ष है उसकी ताजपोशी भी लगभग तय मानी जा रही है।
बिल्कुल, तो वाकई में बहुत बड़ा यहाँ पर रा, राहुल गांधी राहुल गांधी का जो बयान आया है उसके बाद में जो जिस तरीके से राहुल गांधी ने पहले एक भावुकतापूर्ण बयान दिया था और उसके बाद इस्तीफे की झड़ी लग गई थी, अब तो राहुल गांधी ने इस्तीफा दे दिया, तो देखना होगा कि कितने प्रदेशों से और कहाँ कहाँ से और ख़ासतौर मध्य प्रदेश से क्या वाकई में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ अपने अध्यक्ष पद से इस्तीफा देंगे और क्या राहुल गांधी के इस्तीफे के बाद कौन कांग्रेस का कप्तान होगा नया, ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन जो जैसा कि राहुल ने हमें बताया है कि ये पहले ही तय हो गया, पूरी स्क्रिप्ट लिखी जा चुकी है कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेकर। राहुल गांधी की गुड लिस्ट में जो व्यक्ति होगा वही राहुल कांग्रेस का नया कप्तान होगा। बहरहाल देखना दिलचस्प होगा कि राहुल के बाद कांग्रेस का कप्तान कौन होगा। फिलहाल MP News से अब तक के लिए यही अपडेट। नमस्कार।